नमस्कार, ओम शांति। My India Healthy India में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, पिछले एपिसोड में हमने यह जानने की कोशिश की कि पीसीओएस क्या है। आज भी हम उसको ही जानने की और कोशिश करेंगे और उसकी गहराई में जाने की कोशिश करेंगे। पिछले एपिसोड में हमने जाना उसके लक्षण, आज जानने की कोशिश करेंगे उसके कारण। आज फिर हम अपने इस कार्यक्रम में डॉक्टर सुमेधा जी का स्वागत करते हैं। आइए स्वागत करते हैं। डॉक्टर जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you बहन।
जी, आप हमारे पिछले कार्यक्रम में और आपसे इस तरह के हमने प्रश्न पूछे, आपको क्या महसूस हुआ कि ये सब एक मैसेज महिलाओं को जाना चाहिए या आपके थ्रू ये मैसेज जा रहा है, तो इससे आपको क्या लगता है कि और आगे हमारा मतलब जो
जी, हमारे अंदर जो परिवर्तन आ रहा है हार्मोन का, वो बैठे बैठे ही नहीं आ रहा है, उसका कारण हम ही हैं। तो सबसे पहले हमारे आने वाली पीढ़ी को, जो औरतें हैं, जो काम कर रही हैं, जो घर पे बैठी हैं, जो खा रही हैं, जो पी रही हैं, उनको ये जानना बहुत आवश्यक हो गया है कि इसके कारण क्या है। क्योंकि अगर वो कारण नहीं होगा तो निवारण कैसे होगा। हमारे बाबा भी यही बोलते हैं, जहाँ कारण को पहचान लिया मतलब निवारण हो गया।
निवारण हो गया। जी, तो हमने पिछले कुछ एपिसोड में कुछ महिलाओं के बारे में बात की। आज भी मैं यही जानना चाहती हूँ कि ये जो महिलाओं के जो रोग है, विशेषकर क्या कारण नजर आते हैं हमें, हम कैसे इसका प, मतलब पता करें, क्या ऐसी बात है जो और अलग तरीके से हम इसे जानें?
जी जी। सबसे पहले जो कारण हमने देखे हैं पीसीओएस के, पहला कारण तो है कि उनका खाना पीना, जो बाहर का फास्ट फूड है, वही सबसे इम्पॉर्टेंट है कि घर में युवतियां जो खाना बनाती हैं, अक्सर देखा गया है कि उनका जो है पीसीओएस के चांसेस बहुत कम होते हैं।
जी।
और पाँच से पंद्रह प्रतिशत जो प्रेवलेंस है पीसीओएस का, वो इसी कारण है कि उनके अंदर जो बाहर का फास्ट फूड है या पैकेटेड फूड है, जो प्रोसेस्ड फूड है, जो पैकेट होते हैं ना, उसके अंदर हार्मोन्स डिसरप्टर्स हम बोलते हैं, उसके ऊपर बहुत स्टडीज़ हुई हुई हैं। कनाडा में और यूरोप के अंदर एक संस्था है जो इसके ऊपर काफ़ी प्रतिक्रिया उनकी चलती रहती है, रिसर्च वर्क चलता रहता है।
जी।
और देखा गया है कि पाया गया है कि जितने हम मार्केट में ये मार्ट हैं, डी मार्ट हैं, आजकल कितने नए नए मार्ट आ रहे हैं जहां आपको फ्लैशी पैकेट में अपना खाना पैक किया हुआ दिखेगा।
जी जी जी।
तो अक्सर वो जो लेडीज़ अगर प्रभावित होकर जो लेती हैं और वो पैकेट खोलती हैं तो खाने में वो पैकेट के अंदर जो उसको बचाने के लिए केमिकल्स यूज़ करते हैं ना, प्रिजर्वेटिव्स होते हैं और बाकी वो सब हार्मोन्स डिसरप्टर्स माने गए हैं।
हम्म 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 हम्म, जी जी। अच्छा।
और सच में उनके वो जो हमारे अंदर के जीन्स हैं उसको सीधा हम खा रहे हैं, हमें तो पता चल रहा है कि हम खाना खा रहे हैं, बट उसके साथ साथ और भी चीज़ें इनवाइट कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन इसमें हमें क्या चीज़ें खानी चाहिए और किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए?
जी जी।
तो खाने का कुछ पता नहीं होता कि चलो ठीक है जो आया जैसा भी है वो खा लेते हैं।
हमें पांच चीज़ों का ध्यान रखना है।
जी।
पहला है कि हमारा टाइमिंग क्या है फूड का, दूसरा हमें क्या खाना है, और तीसरा कितनी क्वांटिटी खानी है।
हम्म।
अगर हम इन चीज़ों का दिन में टाइम टेबल बना लें, कईयों को बहुत मुश्किल आती है, खाली ये तीन चीज़ें ही अगर वो कर लें अच्छे से तो डायरी बना सकती हैं वो, अगर मन से नहीं हो पा रहा या ग्रुप में है तो उसमें भी मुश्किल आती है कि जैसे बाकी लोग कर रहे हैं मैं भी वैसे कर रही हूँ अपना भूल कर, तो वो वहाँ पे गड़बड़ होती है।
अच्छा।
तो उनको एक डायरी मेंटेन करनी चाहिए, एक विल पावर रहनी चाहिए कि मुझे पैकेट फूड नहीं खाने, अपना घर का होम कुक्ड फूड ही वो खाएं तो अच्छा रहता है।
जी जी।
पेशेंट्स को कई बार देखा गया है कि ये जो जो टाइमिंग है खाने का वो बहुत इरेटिक है, बहुत डिफरेंट है। जो वो खाएंगे लंच टाइम अगर दो बजे का है, वो खाएंगे चार या पाँच बजे, तो जो अंदर के हार्मोन्स हैं उनको तो बहुत ज़्यादा क्रेविंग्स हैं, और अंदर के इंसुलिन जो स्पेशली पैनक्रियास है, पैनक्रियास से इंसुलिन आता है और वो तभी आता है जब हम अंदर से खाना डालते हैं। अगर खाना डाला, स्टमक में स्टिमुलेशन गई, वो ब्रेन में गई। अब क्या है कि ब्रेन जो है वहाँ पे एक क्रॉस सेक्शन अगर हम लगाते हैं ऐसे, मतलब प्लस साइन, एक बीच से सेंटर पोर्शन से और एक यहाँ से आगे से पीछे, तो जब हम क्रॉस सेक्शन में प्लस पॉइंट का सेंटर पॉइंट जहाँ होता है वहाँ हमारा एक ग्लैंड है, सबसे इंपॉर्टेंट ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड। हम अपने अगर मेडिटेशन भी करते हैं ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा के साथ एक लिंक जोड़ते हैं तो वो भी हमारा आत्मा जो हम कहते हैं हमारी, वो भी उधर ही है जहाँ पिट्यूटरी ग्लैंड है।
जी।
तो हम उस आत्मा से अगर हम उसको चेतना में रहें, उस आत्मा को हमेशा याद रखें, हमेशा एक पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेशन मिलता रहता है, वो उसी से ही हार्मोन्स कितने कंट्रोल हो सकते हैं।
हम्म।
तो ये जो हार्मोन्स हैं यहाँ पिट्यूटरी ग्लैंड से वो सिक्रीट होते हैं, स्टिमुलेट पिट्यूटरी ग्लैंड करता है। वहाँ से थायराइड ग्लैंड, दो ग्लैंड्स हैं यहाँ पे थायराइड के, और पीछे चार पैराथायराइड ग्लैंड होते हैं नेक में। तो यहाँ से सबसे पहले वो पिट्यूटरी ग्लैंड थायराइड ग्लैंड में स्टिमुलेशन देता है कि एक्टिविटी स्टार्ट हो गई है, यू आर अवेक, अब आपको दिनचर्या स्टार्ट करना है। तो ये दो ग्लैंड जो थायराइड ग्लैंड के हैं, उधर से टीएसएच निकलता है। टीएसएच का फुल फॉर्म है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन।
अच्छा।
अच्छा, अब वहां से वो थायरॉक्सिन जो हमारा एक्टिव इंग्रेडिएंट है टीएसएच का, टी उसे हम बोलते हैं टी फोर। तो T four T three level और कुछ नहीं है, बट थायरॉक्सिन और इनका एक्टिव फॉर्म है ट्राई आयोडीन, इन दोनों को हम रेगुलेट करते हैं और ये फिर टी थ्री टी फोर पूरी बॉडी में जाते हैं।
तो इनको रेगुलेट करने के लिए क्या चलता है, मतलब किस तरह से?
जी, तो हाँ, तो ये सबसे पहले यही समझना है कि हमारे टीएसएच लेवल जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड से आते हैं।
अच्छा।
पिट्यूटरी ग्लैंड से टीएसएच बड़ा होता है और इधर से ही बाकी के भी आते हैं।
थायराइड।
यहाँ से स्टिमुलेशन मिलती है, गोनाडोट्रोफिन्स हैं जो पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होते हैं, ACTH है, ग्रोथ हार्मोन है, वो सारे एक्टिव करते हैं ऑर्गन्स को।
हम्म। अच्छा।
वो ऑर्गन्स जैसे ओवरी हो गई, एड्रीनल ग्लैंड्स हो गए, पैनक्रियाज हो गए, ये सारे हार्मोन के बंडल हैं इनमें भरे हुए।
जी।
बट वो हार्मोन्स को एक्टिवेट कहाँ से करते हैं? अपनी आत्मा जो पिट्यूटरी है। तो अपनी आत्मा अगर हमारी चेतना में है, अगर हम अपने आप को समझते हैं, तो वहां से सारी चीजें हार्मोन्स जो हैं बैलेंस कर सकते हैं।
बहुत अच्छी बात। जिस तरह से आपने मुझे ये दो चीज़ें बताई, अ, ये एक हमारे योग में भी बताई जाती है, चक्र।
हम्म। हम्म।
जैसे आपके लैंग्वेज में आप डॉक्टर हैं, आप जिस हिसाब से बता रहे हैं, मुझे एक ख्याल आ रहा है कि एक चक्कर भी है।
जी जी, सात चक्र होते हैं और उनके कलर्स के साथ इफेक्ट होता है।
सात चक्र होते हैं।
तभी हम कहते हैं खाने में भी जब वो खाना खा रही हैं कोई भी युवती, तो वो कलरफुल प्लेट होनी चाहिए। हाफ प्लेट मेथड भी हम उनको बोलते हैं कि आपकी प्लेट में जो भी खाना आप खा रहे हो वो चक्र एक्टिवेट कर देती है।
अच्छा, ऐसा भी होता है।
जी, तो अगर कैरेट मैं रख रही हूँ, कुकुम्बर रख रही हूँ, कुछ हरी है, कुछ लाल है, और पोमेग्रेनेट बहुत इफेक्ट, बहुत अच्छी चीज़ है, वो भी हार्मोन्स को बहुत इफेक्ट उसका अच्छा मिलता है। तो जो चक्र है रेड वाला रूट कॉज, रूट चक्र जिसे हम बोलते हैं, तो वो है रेड कलर का, हम्म, जो बेस नीचे जिससे बेस फाउंडेशन बनता है, अगर वो स्थिर है तो बाकी की चीज़ें अपने आप लाइन में आ जाती हैं।
तो आपको ये चक्कर की नॉलेज भी है?
जी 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 बिल्कुल, मैंने चक्र थेरेपिस्ट सर्टिफाइड कोर्स किया हुआ है, वो भी बीच बीच में मेरा आ, कहीं ना कहीं इंटरेस्ट था।
किया हुआ है। बिल्कुल, लेकिन अभी बात शुरू हो रही है, तो आपने अभी रेड चक्कर का मुझे ऐसे बताया कि वो एक हम्म।
हम्म। जी, तो पोमेग्रेनेट रेड है, तो उससे हमारा जो पीसीओएस का केस है, पीसीओएस में हम अक्सर कहते हैं कि आप ये खाइए वो खाइए, तो पीसीओएस के केस में हमें पोमेग्रेनेट जो है वो बहुत अच्छा है। हाई फाइबर डाइट ज़रूर खानी चाहिए, नट्स और सीड्स बहुत खाने चाहिए। नट्स और सीड्स में एक ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, कुछ लिपोइक एसिड होते हैं, जो हम अक्सर दवाइयों में सप्लीमेंट्स देते हैं ना, वो सब खाने में है। बट प्रॉब्लम ये है कि रोज फ्रूट काट के कौन खाए,
जी, आलस।
कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रुकावटें हैं, कुछ शर्म है, या वो घर में मैं फ्रूट नहीं खाती, मैं रोटी रोज खा लेती हूँ, खाना बनाएगा खाएगा, उसी में टाइम निकल जाता है। कई बातें होती हैं औरतों में तो कितना कुछ और सोचती रहती हैं, तो हम उसको कहते हैं कि चलो तुम दवाई के रूप में होती वही चीज़ें हैं जो पोमेग्रेनेट में है, जो नट्स में है, जो सीड्स में है।
हम्म हम्म।
अच्छा, एक और चीज़ जो मैं यंग लेडीज़ को बताना चाहती हूँ जो बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है, घी नहीं खाती हैं।
आप लोग घी नहीं खाते हो।
लेकिन
घी जो देसी घी, देसी काव का घी है, वो पीसीओएस में अक्सर वही चीज़ हम कहते हैं कि it is a must on daily basis. एक चम्मच घी जरूर खाएं।
लेकिन वो तो एक फैटी हो गया ना कि हाँ भाई देख घी खाएँगे तो
वो बटर नहीं खा सकते, अच्छा वो ठीक है मैं मानती हूँ, बटर नहीं खाएं। और बाहर की जो चीज़, वो जो प्रोसेस चीज़ आते हैं, जो पिज़्ज़ा के ऊपर चीज़ है, वो मत खाएं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं उनमें भी कहीं ना कहीं केमिकल्स यूज़ किए हैं वो प्रिपरेशन के टाइम और प्रिजर्व करने के टाइम। बट जो घी है वो तो नेचुरल है, और वो एक बार बना हुआ काव का घी कितने टाइम तक वैसे ही रहता है बिना प्रिजर्वेटिव के, तो वो हमारे शरीर को भी साफ करता है।
जी।
हमारे मन में एक वो एक जो वहम है कि घी खाने से मोटे हो रहे हैं, तो वो बिल्कुल गलत है।
अच्छा।
दूसरी सैलेड, खाने में सैलेड ज़रूर यूज़ करें। हाफ प्लेट मेथड जिसे हम कहते हैं कि हाफ प्लेट सैलेड से भरी होनी चाहिए, उसमें जो हमारे कच्चे रॉ हो, ताकि हमारे मुंह में जब भी हम खाएंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा माउथ से स्टार्ट होता है, तो जब हम खा रहे हैं, चबा रहे हैं, तो वहाँ से डाइजेशन शुरू हो जाता है।
हम्म।
तो वहाँ से जब हम सैलेड को चबाते हैं तो उसके बाद हमारे शरीर को पता चलता है कि हमारे अंदर खाना आ रहा है, तो वो फिर सारे अंदर के हार्मोन्स, एंजाइम्स एक्टिवेट होते हैं।
जी।
अगर हम चबाए बिना सिंपली ऐसे ही मिल्क शेक पी लिया, ये पी लिया, वो पी लिया, तो चबाए नहीं है तो स्टिमुलेट नहीं होता है, बॉडी ऑर्गन्स को पता ही नहीं चलता है कि वो क्या खाया है उसने, तो एंजाइम्स ही नहीं आएंगे।
हम्म।
तो अंडर एक्टिव थायराइड हार्मोन कई बार देखा गया है हाइपोथायरॉयडिज्म के रूप में, कई बार ओवर एक्टिव भी दिखता है, और उसके कारण कई बार देखा गया, जैसे थायराइड की प्रॉब्लम ले लो आप, पीसीओएस में अक्सर देखा गया कि लोगों का यहाँ टीएसएच कम हुआ होता है या बड़ा होता है, और दूसरी बात है उनकी बीएमआई बड़ा होता है और हाइपरटेंशन भी होते हैं, कईयों को बीपी बहुत ज़्यादा होता है ओबेसिटी के साथ साथ बीपी भी बहुत राइज होता है।
हम्म, जी जी।
तो उसके कारण यही है कि बीपी सॉल्ट हम जो बाहर से खा रहे हैं, एक्स्ट्रा एडेड पिज़्ज़ा में है, इसमें है, प्रोसेस फूड में है।
मतलब ये एक अ, इस एक रोग की वजह से कई रोग उत्पन्न होते हैं, आपका कहने का मतलब ये है।
जी एक्चुअली कई रोग आ सकते हैं, हम <laughs> एक को नहीं फोकस करेंगे क्योंकि हमें लिपिड प्रोफाइल भी देखना होता है।
हम्म।
हमारे अंदर जो लिपिड्स है ना, फैटी टिश्यूज हैं, वो एडिपोसाइट्स, उसमें फैट स्टोर स्टोरेज होती है, मतलब जो भी फैट सेल्स हैं उसमें सिर्फ फैट स्टोरेज नहीं होती, उनका दूसरा है हार्मोन्स रेगुलेशन।
अच्छा।
उन फैट सेल्स में भी हार्मोन्स होते हैं जिसके कारण अगर वो हार्मोन्स ओवर एक्टिव हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा हार्मोन्स भी आ जाते हैं, वो भी प्रतिक्रिया जो हमारे पूरे शरीर की बिगाड़ सकती है।
हम्म, आपने हार्मोन्स की बात की, तो ये हार्मोन्स जो परिवर्तित होते हैं उनको कैसे हम नियंत्रित करें, मतलब कैसे उनको अपने उसी स्थान पर लेकर आएं?
जी, एक्सरसाइज से, डाइट से,
दो चीज़ें।
दोनों इम्पॉर्टेंट हैं। और उसका मेन रीज़न ये है कि हमारी बहुत आराम वाली ज़िंदगी हो गई है, सेडेंटरी लाइफस्टाइल, और उससे बाहर निकलने के लिए हमें जैसे एक्सरसाइज रोज़ाना सुबह उठें, अपने आप खाना बनाएं। हमारे जैसे brahmakumaris इसमें हम लोगों को सुबह जल्दी उठना है, मेडिटेट करना है। सबसे पहले मन की शक्ति हम लेते हैं मेडिटेशन से, सुबह उठकर। फिर शाम को जब हम इवनिंग में फिर से एक्सरसाइज के लिए बोलते हैं, आप साथ साथ हम एक्सरसाइज भी करें। खाना हम खुद अपना बनाते हैं ताकि हमारी आइज़, जब हम खाना बना रहे हैं तो हमारी आइज़ उस खाने को देख के उसमें एनर्जीज हमारी अपनी जो पवित्र एनर्जी है वो ही जाती है और हमें पता है हम क्या खाने वाले हैं क्योंकि हमने खुद बनाया होता है ना।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो फिर हम जब अपने आप को देते हैं, हमारी आत्मा को मालूम है हम क्या खा रहे हैं। बाहर से पैकेट फूड खाया हमें सिर्फ स्वाद के लिए खा रहे हैं, बट जब हम अपना बना के खा रहे हैं वो उसमें न्यूट्रिशन भी है।
हम्म। यहाँ पर आपने जैसे एक बात कही कि हम उसमें अपनी सकारात्मक सोच डालें, लेकिन अपनी सकारात्मक सोच को और व्यवहार को परिवर्तन करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा जिससे मेरी ये बीमारी भी दूर हो सके और स्ट्रेस भी ना रहे?
हम्म। जी जी, ये तो बहुत अच्छी बात आपने आज कह दी कि सबसे पहले अपनी सोच को हम सकारात्मक बनाएं।
आप
एज अ डॉक्टर मैंने कई बार कई ऐसे पेशेंट्स भी देखे हैं जो आते ही अपना स्ट्रेस पहले बताते हैं, बीमारी नहीं बताते हैं। वो पहले अपने स्ट्रेस को बताएंगे कि आज मेरे साथ ये गलत बात हुई, या आज मुझसे ये झगड़ा मेरे साथ किया उसने, या मेरे साथ ये चीज़ अच्छी नहीं हुई, या मेरे आज तक लाइफ में कुछ अच्छा नहीं हुआ। तो उनकी सोच से ही उनकी शरीर की डिजीजेस वो इनवाइट कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले उनका सोच अगर सकारात्मक है, अगर उनको ये मालूम चल जाए तो उनके लिए बीमारी बीमारी नहीं रहेगी। और एज अ डॉक्टर हमें भी कई बार, हम भी कई बार बोलते हैं कि इसका कुछ नहीं हो सकता, तो वो भी नहीं सोचना। <laughs> सकारात्मक सोच डॉक्टर को भी चाहिए, पेशेंट्स को भी चाहिए।
जी, पेशेंट को भी चाहिए।
और कहीं ना कहीं जो दिनचर्या है, अगर हमें देख के कई किसी को लगता है कि हाँ इनका दिनचर्या, कई डॉक्टर्स ही बहुत लेट आएंगे, सुबह नहीं टाइम पे आएंगे, उनका दिनचर्या भी बिजी होता है, नहीं आते हैं, वहाँ पेशेंट्स भी नहीं जाते हैं। वो कहते हैं डॉक्टर ही ऐसा तो हम क्या ठीक होंगे।
<laughs> जी, जी, जी।
तो इसलिए सब चीज़ें।
मैंने आपसे ये क्वेश्चन इस ये प्रश्न इसलिए किया क्योंकि कई लोग मुझे देखकर ये सोच रहे होंगे कि खुद ब्रह्मा कुमारी हैं और सकारात्मक बात बात के बारे में बात कर रही हैं।
हम्म
मैं इसलिए कर रही हूँ, अक्सर हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनका भी यही कहना होता है, चलो हमारी बात माने ना माने वो अलग बात है, लेकिन डॉक्टर भी यही कहता है कि अगर आप अपनी बीमारी के साथ अपनी सोच को सकारात्मक करेंगे तो आपकी बीमारी भी एक अलग लेवल पे आएगी।
हम्म।
तो मेरा कहने का मतलब यही था कि हम सकारात्मक व्यवहार और सोच को कैसे बदलें। इसका आपने बहुत अच्छा जवाब दिया।
अ, जैसे कि अब अगला मेरा प्रश्न ये है कि एक मुझे प्रश्न अ, पूछा गया किसी ने कि अगर आप डॉक्टर से बात करेंगे तो ये बात कि क्या इसका लास्ट जो एक इलाज है सिर्फ ऑपरेशन है?
हम्म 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 हम्म। एक्चुअली ऑपरेशन तो बहुत देर बाद हम लोग पीसीओएस को जब कोई आता है तो पीसीओएस कैसे रूल आउट करना है हमें। एक्चुअली डायरेक्टली कोई भी डायग्नोस आजकल जो बना लेते हैं कि इसको पीसीओएस है वो भी गलत है।
हम्म।
पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम बेसिकली तीन चीज़ों का इकट्ठा होना है। वो है एनओवुलेशन। उसमें क्या है कि सबसे पहले आपका देखा जाता है कि जो अंडा दानी है उसके अंदर से अंडा नहीं निकलता है, तो ओवुलेशन मीन्स एन ओवुलेशन मीन्स अंडा नहीं निकलना, तो वो इसलिए नहीं निकल रहा, पीछे से हार्मोन्स कम जब होते हैं तो एन ओवुलेशन होता है।
जी।
जब अंडा ही नहीं निकलता तो पीरियड्स भी स्टार्ट नहीं होते हैं। तो फर्स्ट इज एन ओवुलेशन। दूसरा है कि हर्सुटिज्म, कहीं ना कहीं अनवांटेड फेशियल हेयर्स जो आते हैं, बालों का टर्मिनल हेयर्स बहुत ज़्यादा हो जाना, वो हो जाता है सेकंड पॉइंट। और पीसीओएस में तीसरा है कि अल्ट्रासाउंड में कई बार दिखता है कि जो मैच्योर नहीं हो रहे हैं फॉलिकल्स, क्योंकि अंडा बनने के लिए एक मैच्योर फॉलिकल चाहिए ओवरी में। अगर वो मैच्योरेशन नहीं है हो रही, छोटे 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 तो बन रहे हैं फॉलिकल्स, बट वो एक फाइव एम एम के जैसे बन रहे हैं, उसको दस एम एम तक या ग्यारह बारह एम एम तक होना पड़ता है एक अंडा बनने के लिए। बट वो अंडा पाँच एम एम तक ही रहता है, आधे साइज से भी छोटा रहता है। और फिर उसको बनाने के लिए और पीछे से स्टिमुलेशन आती है और बनते हैं, पर वो मल्टीपल सिस्ट बन जाती है एक तरह की ओवरी में।
हम्म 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 हम्म।
मल्टीपल सिस्ट जो होती है वो फॉलिकल ही होते हैं।
अच्छा।
तो ये तीन चीज़ें अगर हैं अल्ट्रासाउंड से फिर फाइनलाइज करना चाहिए कि इस लेडी को या इस यंग गर्ल को पीसीओएस है, टीनेजर।
जैसे आपने ये तीन बातें बताई, अ, ये तीन तो एक हमारे लक्षण कह लीजिए या कोई एक अलग तरह से, मतलब हम इसको कैसे ढूंढ
हम्म। हम लोग इसी को क्लिनिकल फीचर्स बोलते हैं।
जी।
क्लिनिकली अगर डायग्नोस बनाना है तो ये एक डायग्नोस है हमारा, मतलब जब तक ये तीन चीज़ें नहीं होती हैं तो उसको पीसीओएस नहीं है, खाली हार्मोन इम्बैलेंस है और हार्मोन्स को वो ठीक कर सकते हैं। बट जब अल्ट्रासाउंड में भी आ जाए, फे, फेशियल हेयर्स नहीं तो फिर एक्ने होने लग जाए या उनको पीरियड्स की तीन तीन महीने तक पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, फिर उनको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना होता है।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन अ, तीन महीने के बाद भी टैबलेट खाने के बाद भी फिर भी कोई प्रोसेस नहीं होता है, तब वो अ, महिला क्या?
हम्म। जी। हाँ, फिर उसके बाद हमें जितना हो सके इसको सर्जरी को तो पोस्टपोन करना चाहिए यंग लेडीज़ में स्पेशली जो उनकी मैरिज नहीं हुई हुई उनको तो बिल्कुल नहीं हम लोग रिकमेंड करेंगे। और उनको जैसे कि छः महीने आठ महीने तक अक्सर देखा गया कि ट्वेंटी वन डेज़ का जो हमारा ओरल पिल्स होते हैं बेसिकली, वो हम लोग मैरिज के बाद देते हैं टू अवॉइड प्रेगनेंसी। तो वो ही ओरल पिल्स जो होते हैं वही बिफोर प्रेगनेंसी उसका रोल डिफरेंट हो जाता है। बिफोर मैरिज उनका जो यंग गर्ल्स, अनमैरिड गर्ल्स हैं, वो खाएं अगर, तो उसका रोल होता है खाली ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन प्रदान करना।
अच्छा।
वो होता है पहले चौदह दिन ईस्ट्रोजन का साइकिल होता है अट्ठाईस दिनों में से, और दूसरा चौदह दिन जो है, दूसरा second half of monthly cycle, उसका प्रोजेस्ट्रॉन का फेज होता है। तो जो ओरल पिल्स है वो पहले चौदह दिन में ईस्ट्रोजन दे रही होती है और दूसरे चौदह दिनों में प्रोजेस्ट्रॉन दे रही होती है वो दवाई खाने से। तो उसका सिर्फ इतना ही रोल है कि उसने टाइम पे बॉडी को ईस्ट्रोजन दिया, टाइम पे बॉडी को प्रोजेस्ट्रॉन दिया।
हम्म हम्म।
अट्ठाईस दिन के बाद जब अंदर की शक्ति वापस आई तो फिर पीरियड्स आए, वो अंडा बना, अंडा नीचे गया और पीरियड्स आए और वो रेगुलर साइकिल्स होने लग गए। और वो सिर्फ उसके लिए नहीं होता, उसके साथ आपकी बात बिल्कुल मुझे याद आ रही है जब आपने पूछा था कि मेंटली भी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशंस में चली जाती हैं लेडीज़, तो अक्सर वो ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जब कमी होती है तो उसके कारण ही होता है, अंदर के हार्मोन्स इरिटेशन जो प्रोवाइड कर रहे होते हैं और वो लेवल्स जो हैं ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होने के कारण उनको स्ट्रेस में या फ्रस्ट्रेशंस में उनको पाया जाता है अक्सर। पर जब ये दवाइयाँ दो महीने या तीन महीने खा लेंगी, तीन महीने बाद उनका जब स्टोर अंदर भर जाएगा हार्मोन्स का, फिर उनका रेगुलर साइकिल होने लग जाता है।
क्या आपके पास ऐसे केस आए हुए हैं कि भाई अभी अ, पहले ऐसा नहीं था लेकिन अब ऐसा होने लगा?
जी बिल्कुल, डेली के चार पांच मान के चलो पीसीओएस केसेस डायग्नोस हो रहे हैं।
अच्छा।
अस्सी में से पांच केसेस ऐसे होते हैं जिनको पीसीओएस ही होता है, और अक्सर उनके और पांचों को अलग अलग ट्रीटमेंट दी जाती है क्योंकि अलग अलग कॉज होते हैं।
हम्म। क्योंकि पांचों का ही अलग अलग है।
कोई खाना अच्छा खाता है, ठीक ठाक खाता है, घर का बना खाता है, उसको हम नहीं कह सकते ना कि आप ये खाओ नहीं हो, उनका ट्रीटमेंट डिफरेंट होगा।
<laughs> अच्छा।
जिनको सिर्फ खाने का परिवर्तन करना होता है, जिनका लाइफस्टाइल चेंज करना होता है, उनको वो कहते हैं।
हम्म। जी।
और एक और बात, डाइट एक्सरसाइज के अलावा गैजेट्स, तीसरा कॉज जो है पीसीओएस का वो है रात नाइट मिडनाइट तक गैजेट्स के आगे, स्क्रीन के आगे, लैपटॉप का, मोबाइल के आगे बैठना। उसको जो स्क्रीन की लाइट्स हैं, अल्ट्रावायलेट रेज जो हैं, वो अगर वो नाइट मोड में करते हैं तो ठीक है, बट अगर वो स्क्रीन डायरेक्ट देख रहे हैं, उसके कारण क्या है, हमारी बॉडी के अंदर जो मेलाटोनिन है, जो सिक्रीशंस हैं, वो बढ़ जाती हैं।
हम्म।
कहीं ना कहीं उसके कारण जो रेस्टफुल स्लीप जनरली आनी चाहिए वो नहीं आती है, मेलाटोनिन कम होने की वजह से।
अच्छा।
और ये सारे हार्मोन्स पीसीओएस में जो ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन है ये भी इफेक्ट हो जाते हैं। काम ग्रोथ हार्मोन, कामनेस ख़त्म हो जाती है। तो कहीं मैं ये ज़रूर आजकल की युवतियों को कहना चाहूँगी कि जो वो स्क्रीन देखती हैं आठ बजे के बाद अगर अवॉइड करें तो बहुत अच्छा है। उसके बाद जो मून लाइट है उससे थोड़ा एनर्जी लें, या नहीं तो फिर जैसे बाहर है ना नाइट मोड कर लें स्क्रीन का, क्योंकि उनके अंदर के जो इफेक्ट हो रहा है ब्रेन में, पिट्यूटरी ग्लैंड में, वो कई जगह पे उसका इफेक्ट फिर होना शुरू हो जाता है प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर से।
बहुत अच्छी बात। आ, समय इतना नहीं है इतनी, लेकिन आगे हमें और बातें करनी है इसके बारे में। आ, आज आपने हमें एक तो खाने के बारे में बताया कि हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, और किस तरह से इसको हमें, जो आपने कारण इसका निवारण बताया कि हमें कैसे कैसे इसको, एक एग्जाम्पल भी बताया कि कोई स्त्री खाना बनाती है तो उसको उसमें क्या एक वाइब्रेशन देने चाहिए ताकि उसकी सोच कैसे परिवर्तित हो सकती है। ये भी एक हमारे शरीर का एक पार्ट है। आप हमारे इस कार्यक्रम में और आगे एपिसोड देते रहें, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, आज हमने जानने की कोशिश की कि इन इस बीमारी में, मतलब एक बीमारी नहीं कहेंगे, ये एक हमारे शरीर का एक कह सकते हैं कि चलती रफ्तार है। इसको हम कैसे धीमा करें या किस तरह से इसको चलाएं, कैसे इसकी अपनी इस गाड़ी को ठीक रखें। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि सोच, खाना, योग, योगा, ये चीज़ें हमारे शरीर को बहुत ज़रूरी है, खास करके महिलाओं को। ये हमारा एपिसोड जो है खासकर एक महिलाओं के लिए है कि जहाँ वो चीज़ वो कह नहीं पाती हैं, यहाँ पर वो अपनी बातें एक मेल के द्वारा, एक मैसेज के द्वारा हमें भेज सकती हैं और किसी भी क्लिनिक में जाके डॉक्टर से वो बात कर सकती हैं, खुलकर ओपनली वो बात करें अपनी बीमारी के बारे में। आगे फिर हम इसी कड़ी, इस कड़ी के बारे में और आगे जाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।